मेरे मंदिर जाने पर क्यों मत जाता है बवाल पाकिस्तान को खुश करने के लिए जारी किया गया घोशना पत बाला कोट बदले के बाद रोना किसी को था और रो कोई और रहा था अब खबरेविस्तार से ब्रांड नेता गृराज सिंग ने अपने चुनाव प्रचार अभियान पर निकलने से पहले मंदिर में जाकर पुजा करते हैं गृराज का मंदिर जाना इन दिनों चर्चा का विशे बना हुआ है मंदिर जाने को लेकर हो रहे चर्चे और विवक्ष द्वारा की जा रही छीट कशी पर केंद्रिय मंद्री ने करारा जवाब दिया है एंडिये प्रत्याशी चंदन सिंग के पक्ष में चुनाव प्रचार को लेकर नवादा पहुंचे गिरी राज सिंग ने मीडिया से बाचित के दोरान मंदिर जाने के सवाल पर कहा की आज हमारे मंदिर मंदिर जाने से लोगों में क्यों खलबली मच रहा है जब कोई मस्दित जाता है तो किसी को तो कोई दर्द नहीं होता गिरी राज ने कहा कि हम एक हिंदू है हमारी पहचान माता दुर्गा देवी काली से है मंदिर गिरी राज ने कहा कि सभी धर्म का सम्मान होना चाहिए लेकिन किसी के मंदिर मस्दित जाने पर कोई प्रश्न नहीं होना चाहिए जैबी के फायर ब्राड नेता ग realities ने एक बार फिर से एक सोग्रेस पर हख़ा किआ कि ग्रीराज ने कहा कि habrrok प्रत्र हिंदिस्थां को कम और पाकिस्थां को ज्यादा खुश्श करने वाला लग रहा है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को खुश करने के लिए यहां घोशना पत्र जारी किया है बेगु सराय लोग सभाशित्र के भाशपा प्रत्याशीगरी राज सिंग ने ट्वीट कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा है कि राज सिंग ट्वीट कर लिखा है कि कॉंगेस का घोशना पत्र हिंदुस्तान को कम और पाकिस्तान को ज्यादा खुश करने वाला लग रहा है पस्चिम बंगाल केसिली गुडी में चुनावी रेली को संबोधित करते हुए प्रधान मंति नरेंद्र मुदी ने ममता बैनर जी पर जवाबी हमले की उन्होंने ममता पैनर जी की बाला कोर्ट में हुई एर स्ट्राइक पर सबूत मांगने पर कहा कि जब बाला कोर्ट में बदला लेकर हमारे जवान वापस आये तो रोना किसी को था और रो कोई और रहा था दर्द इसलामाबाद और रावल पिंडी में होना चाहिए था लेकिन दर्द यहां कॉलकाता में बैठी दीदी को हो रहा था उन्होंने कहा कि मोधी ने ये क्यों किया मोधी सबुत दे तो MNS News लाइक की ख़बर देखने के लिए आज ही फ्ले स्टोर से MNS सिंधी अब डाउनोट करें हमाएं चैनल को सब्सक्राइब करें धिन्यवाद